Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, हमने देखिए करीब वन मंथ पहले ये सीडलिंग की थी और सीडलिंग हमारी बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है। ग्रोथ देखिए आप इनकी कितनी अच्छी है। ये डॉग फ्लावर की, पिटोनिया की, मेरे पास सभी जो कि मैंने पिछले साल से प्लांट लेके आई थी, उन सबसे मैंने सीड्स इकट्ठे किए थे और उन्हीं से मैंने ये सीड्स ग्रो किए हैं और सभी मेरे सीड्स मिक्स थे, इसलिए ये सब एक जगह ही मैंने ग्रो किए हैं। इनका video नहीं बना पाई थी उस टाइम पर, टाइम नहीं लगाया, फिर याद नहीं रहा मुझे, लेकिन अभी मैं इन्हें देखिए रिपोर्ट करने लगी हूँ तो अभी video बना रही हूँ। मैंने इनको ग्रो किया था कोकोपीट में और मिट्टी में, क्योंकि जो हमारे सीड्स रहते हैं उन्हें उनकी ग्रोथ जब निकलती है तो उन्हें फैलने के लिए थोड़ी सॉफ्ट मिट्टी चाहिए होती है। तो अभी देखिए जो मैंने इनके लिए मिट्टी ली है और पोट मैंने इनके लिए लिए हैं, तो काफ़ी छोटे साइज़ के मैंने इनके लिए पोट लिए हैं, क्योंकि अभी हमारी सीडलिंग काफ़ी छोटी-छोटी है, तो इनके लिए अगर हम इसे अभी डायरेक्ट बड़े पोट में लगा देंगे तो ये सीड्स हमारे ख़राब हो जाएंगे सीडलिंग। तो अभी हमें इन्हें छोटे पोट में रखना है, इसके बाद हमें इन्हें सभी बड़े पोट में शिफ्ट करना है। तो देखिए मैंने सभी पोट अपने तैयार कर लिए हैं और इनके नीचे होल पर मैंने कंकर रख लिया है। इसके बाद सोइल देखिए मैं इसके लिए सोइल कैसे तैयार की है। तो मैंने इसके लिए सिर्फ एक पार्ट मिट्टी ली है और एक पार्ट मैंने इसके लिए गोबर की खाद ली है। अभी इसमें मैं कोई फर्टिलाइज़र वगैरह कुछ भी नहीं डालने वाली हूँ। सीडलिंग हमारी अभी छोटी है और अगर अभी हम इनमें ज़्यादा हैवी फर्टिलाइज़र डाल देंगे तो शायद से सीडलिंग ख़राब भी हो सकती है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैं इसे इन पोट में भर लूँगी। तो इस मिट्टी को मैं अपने सभी पोट में भर लेती हूँ। उसके बाद जो आपको काम करना है वो हमें क्या करना है, तो देखिए ज़्यादा पोट हमें नहीं भरना है, हल्का स्पेस हमें इसमें बना के रखना है क्योंकि हमें इसमें अभी प्लांट लगाना है। तो इसी तरीके से मैं सभी पोट में भर लेती हूँ ये मिट्टी। नीचे की साइड आपको ध्यान रखना है, अच्छे से आपको कंकर डाल देनी है ताकि मिट्टी ना निकले, सिर्फ पानी ही, एक्स्ट्रा पानी जो हम डालते हैं सिर्फ वो पानी ही बाहर निकले। तो यहाँ पर देखिए अभी मैंने सारी अपने पोट में सारों में मिट्टी भर ली है। अब इसके बाद हमें इनमें अपने प्लांट को लगाना है जो कि हमने सीडलिंग की हुई है। तो बहुत अच्छे से मैंने इन सब में मिट्टी भर ली है अच्छे से नीचे प्रेस करके। तो देखिए जब हम हमारे प्लांट ये छोटे होते हैं, बेबी प्लांट होते हैं सीडलिंग वाले, तो इन्हें हमें एकदम से खींच के नहीं निकालना चाहिए। अगर हम इन्हें ऐसे खींच के निकालेंगे तो हो सकता है इनके रूट्स भी टूट जाएं। तो हमें इन्हें किसी चीज़ की मदद से नीचे से आराम से निकाल लेंगे तब ये अच्छे से निकलेंगी। तो यहाँ पर देखिए मैं एक नीचे की साइड से इसे प्रेस, मतलब नीचे की साइड से ऊपर करना है हमें, तब ये अच्छे से निकलेगा। तो ये ऐसे देखिए मैंने इसको निकाल के लगा देना है दूसरे पोट में। इस तरीके से देखिए रूट्स आप इनकी कितनी अच्छी बनी हुई है। और छोटे प्लांट होते हैं, इनके स्टेम भी काफ़ी नाजुक नाजुक से होते हैं, तो रूट्स का इनकी स्टेम का डैमेज होने का डर रहता है, इसलिए हमें इन्हें बहुत ही धीरे से और मतलब अच्छे से करना होता है। इनके लिए मिट्टी आपको सॉफ्ट ही रखनी है। अगर आप इनके लिए हार्ड मिट्टी रखोगे तो ये बहुत अच्छे से इनकी जड़ें नहीं फैलेंगी। तो इस तरीके से देखिए हमें इसे लगा के अच्छे से प्रेस कर देना है ताकि इसमें ज़्यादा हवा ना लगे। और इसी तरीके से जो मेरे पास ये बड़े-बड़े प्लांट हैं, बड़े हो रखे हैं जो, इन्हें मैं निकाल लूँगी। और इसके पास से देखिए अभी छोटे-छोटे प्लांट भी निकलने लग रहे हैं, तो इन्हें मैं अभी रहने दूँगी। इसमें से कुछ ही प्लांट मैं निकाल लूँगी जो बड़े हो रखे हैं सिर्फ वही। तो देखिए मैंने यहाँ पर सारे प्लांट अपने लगाकर तैयार कर दिए हैं। ये देखिए आप, इस तरीके से मैंने जो बड़े वाला प्लांट था वही निकाला है। और अब मैं इनके साइड साइड में थोड़ी मिट्टी डाल दूँगी ताकि ये अच्छे से, बहुत अच्छे से हमें इसे प्रेस कर देना है। साइड में मिट्टी डालने से क्या होगा, ये जैसे प्लांट हमारे नीचे की साइड झुके हुए हैं तो ये इनको थोड़ा सपोर्ट मिल जाएगा। अगर हम इसे ऐसे ही रहने देंगे तो प्लांट नीचे गिर के ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर मेरे पास कुछ बहुत सारे प्लांट ये बच भी गए हैं, इतने सारे पोट नहीं थे मेरे पास, तो इन्हें फिर दूसरे पोट में लगा दूँगी या फिर ऐसे ही रहने दूँगी क्योंकि अभी ये छोटे भी हैं। अभी इन्हें अब हमें क्या करना है, अपने इन प्लांट्स में पानी डालना है। तो पानी जब हम स्टार्टिंग में डालते हैं तो बहुत अच्छे से हमें इनमें पानी डाल देना है ताकि नीचे की साइड से भी पानी अच्छे से निकलने लग जाए। इतना पानी हमें डालना है क्योंकि मिट्टी बिल्कुल सूखी हुई है और सूखी हुई मिट्टी के लिए पानी ज़्यादा चाहिए होता है। तो ऐसे देखिए मैं सभी में इनमें पानी डाल दूँगी। पानी डालने के बाद हमें इसे कैसी जगह पर रखना है, तो यहाँ पर देखिए मैंने अपने सभी पॉट्स में पानी डाल दिया है बहुत अच्छे से और नीचे की साइड से देखिए पानी निकलने लग रहा है। इतना ही पानी आपको डालना है ताकि सीड सीडलिंग हमारी ख़राब ना हो। इनमें हमें नमी बना के रखनी है, बहुत ज़्यादा इन्हें ड्राई नहीं होने देना है। अगर इनमें ड्राई हो जाएंगे, सूख जाएंगे तो इनकी जड़ें नीचे से ख़राब होती चली जाएंगी। तो जो सीडलिंग होती है उनका हमें बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि सीडलिंग बहुत ही नाजुक होती हैं और सॉफ्ट होते हैं इनके स्टेम, जो कि बहुत जल्दी से टूट जाते हैं और ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने सभी अपने प्लांट बिल्कुल लगाकर तैयार कर दिए हैं।
मेरे ये सीडलिंग सभी मिक्स हैं, इनमें पिटोनियास और डॉग फ्लावर के सभी के सीड्स मैंने एक जगह ही इकट्ठे किए थे। तो इस तरीके से आप भी अपने घर पर सीडलिंग कर सकते हैं और फ्री में बहुत सारे अपने घर में प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो एक साल प्लांट लेकर आइए, जब हम सर्दियों के प्लांट लेकर आते हैं और फूलों के बाद उन पर बीज बनना शुरू हो जाता है तो आप उसी बीज को इकट्ठा करके ग्रो कर सकते हैं और उसी से अपने घर पर ढेर सारे ऐसे देखिए फ्री में प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो मैंने देखिए बहुत सारे प्लांट अपने तैयार कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, अब हमें इन्हें छाया में रखना है, धूप में नहीं रखना है। तो फ्रेंड्स, इस video में इतना ही। Bye bye.